हेलो मेरे भाईयो तो कैसे आप सब आज के वीडियो में यहाँ पर मैं बात करूँगा सीजन 22 के बारे में तो यहाँ पर जो सीजन 22 है इसे हमारे लांस्ट TV रोयल के वीडियो में अल्रेडी रिवील कर दिया गया है इसके बारे में यहाँ पर आप सबको तो अल्रेडी मालूम होगा बट यहाँ पर कुछ ऐसे भी प्लेयर्स है जिनको यहाँ पर सीजन 22 के बारे में नहीं पता तो यह जो वीडियो है यह उनी कुछ प्लेयर्स के लिए है जिनको यहाँ पर अभी तक सीजन 22 के बारे में कुछ कुछ भी नहीं पता इसलिए भायों यहाँ पर वीडियो को एंड तक जरूर बने रहिएगा एंड अगर आपको यह वीडियो पसंद आए देन वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो चलिए शुरू करते हैं सीजन 22 जो कि यहाँ पर काफी जल्द रिलीज होने वाला है इस बार कि यह जो सीजन है यह पेक का प्लेयाउस थीम के उपर बेस जोने वाला है यहाँ पर आपको मैक्सिमम चीजे इस सीजन में पेक का से रिलेटर देखने को मिल जाएंगे तो चलिए आपर बात कर लेते हैं न्यू इमोट्स के बारे में तो सीजन 22 में यहाँ पर आपको करीबन दो न्यू इमोट्स देखने को मिल जाएंगे यह first वाला emote आपको shop में मिलेगा और यह second वाला emote आपको past reveal में मिलेगा तो यहाँ पर season 22 में आपको special challenge में कोई भी emote देखने को नहीं मिलेगा तो अचलिए बात कर लेते हैं new tower skins के बारे में तो season 22 में यहाँ पर आपको एक new pack का tower skin देखने को मिल जाएगा एंड जो टावर सकीझ है, ये देखने में काफी ज़ी जाद मस्त लग रहा है एंड जो पूरा टावर सकीझ है, इसको फुली पेकका के ठीमक्यों पर बनाया गया है एंड जो टावर सकीझ है, ये आप सबको past well के tail 10 पर देखने को मिल जायेगा तो जल्दी से कमेंट करके बताइए आपको ये जो टावर स्क्रेन ये कैसा लगा तो चलिए बात कर लेते हैं Season 22 के Boosted Card के बारे में तो Season 22 में Pekka एंड Mini Pekka ये दोनों ही कार्ड यहाँ पर Boost पर रहने वाले हैं तो चलिए बात कर लेते हैं Season 22 के बारे में और थोड़ा बाते कर लेते हैं तो जो Season 22 का Update है यहाँ पर आपको कुछ UI Changes देखने को मिल जाएंगे प्लस यहाँ पर जो Trophy Road है इसमें भी आपको थोड़े Changes देखने को मिल जाएंगे Basically आप जो Trophy Road के Rewards हैं इसमें आपको Main Changes देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको जो Magic आइटम से वो आप यहाँ पर Trophy Road में आड़ कर दिया जाएगा Season 22 में जो कि यहाँ पर काफी अच्छी बात है और आप जो प्लेयर से उन्हें जो Magic आइटम से वो काफी इसले Trophy Road से भी Collect कर पाएंगे Season 22 में यहाँ पर कुछ Glitches and Bugs को भी Fix किया गया है प्लस आपको यहाँ पर Clan World 2 में भी कुछ Changes देखने को मिल जाएंगे तो बस आज के वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तेन वीडियो को Like और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू फूर वाचिंग